हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
नमस्ते भारत में अब वक्त हो गया है दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री यानी हेल्थ minister satyendra jain से जुड़ा अपडेट आपको देने का।
satyendra jain corona को हराकर काम पर लौट आए। 34 दिन के संघर्ष में जो कोरोना को हराने की रणनीति बनी है वो आपके साथ साझा करना चाहते हैं।
कोरोना वॉरियर स्वास्थ्य मंत्री एक्सक्लूसिव सत्येंद्र जैन नमस्ते भारत के दर्शकों के लिए। आप भी सत्येंद्र जैन की बातों को ध्यान से सुनिए और समझिए कि कोरोना से आपको कैसे दूर रहना है।
एक तो सुबह 15 या 20 मिनट के लिए प्राणायाम कीजिएगा। तो प्राणायाम करने से सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि एक तो आपको ऑक्सीजन का जो लेवल है शरीर के अंदर, ऑक्सीजन का लेवल मेंटेन रहेगा, आपका शरीर एक्टिव रहेगा। और एक सबसे बड़ा इशू आ रहा है जो कोरोना के अंदर है वो है स्ट्रेस। प्राणायाम जब भी आप करते हैं तो स्ट्रेस लेवल एकदम से बहुत ही मिनिमाइज हो जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। उसके अलावा दिन में 3 या 4 या 5 बारी जब भी आपको समय मिले, कम से कम खाना खाने के 1 घंटे के बाद, खाना का 1 घंटे का गैप जरूर होना चाहिए, खाना खाने से 1 घंटे बाद ना करें, 1 घंटे तक ना करें। दिन में 3 बारी 3 चीज़ें करनी है। एक अनुलोम विलोम प्राणायाम, दूसरा एक ब्रीदिंग एक्सरसाइज प्राणायाम का ही पार्ट है वो, और तीसरा हंसने का। हम लोग टेंशन तो खूब लेते हैं पर हंसते नहीं हैं। आप सोच के देखिएगा, खुल के हंसना मतलब कितना अजीब सा हो गया है, लोग हंसते बिल्कुल नहीं है। एक तो जिसे कहते हैं कि इम्यूनिटी के लिए आप हल्दी, अदरक और तुलसी के पत्ते, इन तीनों को लेकर चाय की तरह से उबाल लीजिएगा, पानी में उबाल लीजिएगा और दिन में 3 बारी या 4 बारी इसको पीजिएगा। इसके लेने से शरीर के अंदर जो खून है वो खून जमेगा नहीं, उसके लिए उसके इम्यूनिटी बूस्टर भी है ये, और इसको जरूर लेना चाहिए। साथ ही साथ एक गोल्डन मिल्क आयुष मंत्रालय ने बताया, गोल्डन मिल्क में क्या होता है कि आधा चम्मच हल्दी और 150 ग्राम मिल्क, आप 150 ग्राम दूध के साथ आधा चम्मच हल्दी लेके मिक्स करके गर्म दूध को दिन में 1 बारी या 2 बारी जरूर लीजिएगा। इसके लेने से भी आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, शरीर के अंदर कोई भी इन्फेक्शन है वो कम होगा। साथ ही साथ अगर गले में हल्की सी भी खराश है तो नमक के पानी के गरारे दिन में 3 बारी 4 बारी जरूर कीजिएगा। मुझे लगता है उनको कुछ दिनों के लिए एक तो विटामिन सी की 2 गोली दिन में जरूर लेनी चाहिए। हफ्ते में 1 बारी विटामिन डी का शैशे आता है, विटामिन डी का शैशे एक बारी हफ्ते में 2 बारी लेना, हफ्ते में 1 बारी लेना चाहिए। और जिंक की गोली आती है, जिंक की गोली दिन में 2 बारी जरूर लेनी चाहिए। अगर आप ये ले लेंगे तो ये, क्योंकि जब बीमार होते हैं अस्पताल जाते हैं तब डॉक्टर ये देते हैं आपको, सारे डॉक्टर्स ये इलाज के अंदर आपको दे रहे हैं।